परिचय और उनके प्रकारियों के बारे में पढ़ेंगे आउ सीखें स्थानिय निकायों को परिभाशित करना नगर निगम और नगर समिती के प्रकारियों को बताना स्थानिय संस्थाओं के आय के स्रोत बताना नगर समिती नगर समिती कस्बों और शहरों में लोगों की जरूरत और हित का खयाल रखती है नगर निगम महानगरों में लोगों के हित के लिए काम करते हैं स्थानिय निकायों के सदस्य नगर समिती और नगर निगम को स्थानिय निकाय कहते हैं किसी कस्बे या शहर के नगर समिती या नगर निगम के सदस्यों का चुनाव वहां की जनता करती है 18 वर्षते उपर सभी पुरुशों और महिलाओं को नगर पाले का चुनावों में वोट डालने का अधिकार है बड़े शहरों में अध्यक्ष को मेर कहते हैं, वह नगर समिती या निगम का प्रधान होता है नगर समिती और निगम के प्रकार्य नगर समिती और निगम देखते हैं, सडकों का रख रखाव, पार्क और उद्यान का रख रखाव, अपशिष्ट का निस्तारण, जल निकासी, लोगों को पीने लायक पानी का वितरण, गलियों में प्रकाश, अस्पताल, दवाखाना और स्वास्थ्य केंद्र खोलना, प्रा स्थानिय निकायों के आयकासरोत, स्थानिय निकाय सेवाएं प्रदान करने के लिए संबंधित राज्य से धन प्राप्त करते हैं, राज्य सरकार इसके बदले अपने नागरिकों से धन कर के रूप में प्राप्त करती है, जो की संपत्तिकर, सडक कर और चुंगी के रूप में होता है हमने क्या चर्चा की नगर समिती और निगम कस्बों और शहरों में लोगों की जरूरत और हित का ख्याल रखती है नगर समिती या निगम के सदस्य उस कस्बे और शहर की जनता द्वारा चुने जाते हैं मेयर समिती या निगम का प्रधान होता है नगर समिती और निगम विभिन सेवाएं प्रदान करने के लिए अपने राज्य से धन लेती हैं और बदले में राज्य सरकार जनता से करों के माध्यम से इस धन को इकठा करती हैं